तीन, चार और पाँच ब्लेड वाले पंखों में क्या है अंतर? जाने आपके घर के लिए कौन सा cilingfan रहेगा बेहतर। अपने घर के लिए सबसे अच्छा विकल्प चुनना आज के समय में काफी मुश्किल है, क्योंकि मार्केट में कई क्वालिटी, डिजाइन और विशेषता वाले फैन उपलब्ध है। भले ही भारत के ज्यादातर घरों में तीन ब्लेड वाले पंखे लगे हों, लेकिन अब लोग दूसरे विकल्पों को ट्राई करने का भी सोच रहे हैं। ऐसे में एक सवाल जिसके बारे में अक्सर लोग कंफ्यूज होते हैं कि cilingfan में कितने ब्लेड होने चाहिए, का जवाब आज हम यहाँ आपको बता रहे हैं। हालाँकि घर के लिए best पंखा चुनते समय ब्लेड की संख्या के अलावा इसकी पिच और मोटर पावर का ध्यान भी बहुत जरूरी है। हर स्पेस की अपनी कूलिंग नीड होती है। कुछ जगहों को ठंडा रखने के लिए ज्यादा बड़े या एक से ज्यादा पंखे की आवश्यकता होती है, तो कहीं एक पंखे से ही काम चल जाता है, क्योंकि ब्लेड पंखे की क्वालिटी और परफॉर्मेंस को प्रभावित करते हैं। इसलिए cilingfan या छत वाले फैन लेते समय इसके ब्लेड पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होती है। तीन ब्लेड वाले पंखे कम पुर्जे और एनर्जी के साथ हाई स्पीड में घूमते हैं, जिससे बिजली बिल पर बहुत ज्यादा असर दिखाई नहीं देता है। इसके अलावा इसके चलने पर आवाज भी कम होती है। हालाँकि कुछ तीन ब्लेड वाले पंखे अधिक ब्लेड वाले सीलिंग पंखों की तुलना में अधिक शोर कर सकते हैं। कम स्पेस वाले घरों के लिए यह फैन एक अच्छा विकल्प साबित होते हैं। चार ब्लेड वाले सीलिंग पंखे एयर कंडीशनर वाले रूम के लिए बेहतर ऑप्शन माने जाते हैं, क्योंकि यह पंखे हवा को रूम में फैलाने का काम बेहतर तरीके से करते हैं, जिससे रूम जल्दी ठंडा हो जाता है। लेकिन चार ब्लेड वाले पंखे तीन ब्लेड वाले पंखे की तुलना में धीमी गति से चलते हैं और इसकी तुलना में अधिक महँगे भी होते हैं। साथ ही इसके लिए ज्यादा स्पेस की आवश्यकता भी होती है। चार ब्लेड वाले सीलिंग पंखे एयर कंडीशनर वाले रूम के लिए बेहतर ऑन ऑप्शन माने जाते हैं, क्योंकि यह पंखे हवा को रूम में फैलाने का काम बेहतर तरीके से करते हैं, जिससे रूम जल्दी ठंडा हो जाता है। लेकिन चार ब्लेड वाले पंखे तीन ब्लेड वाले पंखे की तुलना में धीमी गति से चलते हैं और इसकी अधिक महँगे भी होते हैं। साथ ही इसके लिए ज्यादा स्पेस की आवश्यकता भी होती है। पाँच ब्लेड वाले cilingfan तीन और चार ब्लेड वाले पंखे की तुलना में घूमते समय कम आवाज करते हैं। रूम में एयर सर्कुलेशन के लिए के लिए यह बाकी दूसरे पंखों से बेहतर काम करता है। इसकी मुख्य विशेषता इसका डिजाइन होता है, जो होम डेकोर की खूबसूरती को बढ़ाने का काम करता है। आमतौर पर बेडरूम के लिए इसे एक बेहतरीन विकल्प माना जाता है।